आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आपका स्वागत है और आज का हमारा क्वेश्चन है differentiate the following with respect to x. Cot inverse under root one plus x square minus one upon x. इसको मान लेते हैं हम y इज इक्वल टू, ये हमारे पास क्या क्या टर्म गिवन है, cot inverse under root one plus x square minus one upon x. अब इसको डिफ्रेंशिएट करने से पहले हम इसको थोड़ा सा इस टर्म को सिंप्लीफाई कर देंगे। हम इसमें अगर x को tan थीटा माने तो x is equal to tan theta, तो ये टर्म्स हमारे पास क्या क्या आ जाएंगी, ये आ जाएगी y is equal to cot inverse under root one plus tan theta, sorry one plus tan square theta minus one upon tan theta. ठीक है, one plus tan square theta क्या होता है, सेक्स स्क्वायर थीटा होता है। सेक्स स्क्वायर थीटा का रूट हो जाएगा सेक थीटा, तो ये हो जाएगा कॉट इनवर्स, ये हो जाएगा कॉस थीटा, सॉरी कॉस नहीं, sec theta minus one upon tan theta. अब सेक और टेन को हम साइन और कॉस में कन्वर्ट कर लेंगे, तो ये आ जाएगा हमारे पास cot inverse one upon cos theta minus one upon tan theta को लिख देंगे sine theta upon cos theta. अब यहाँ पे अगर हम कॉस थीटा एलसीएम लेके इस वाली टर्म में कॉस थीटा एलसीएम ले लेंगे तो ये क्या आ जाएगा one one minus cos theta upon cos theta, और कॉस थीटा से कॉस थीटा कट जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास y is equal to cot inverse one minus cos theta upon sine theta. यहाँ मैंने थोड़ी सी डायरेक्ट अप्रोच लगा दी है, तो आई होप आपको ये स्टेप समझ में आया होगा। वन माइनस कॉस थीटा को हम लिख सकते हैं, सॉरी ये कॉट इनवर्स है, वन माइनस कॉस थीटा को हम लिख सकते हैं two sine square theta by two, और साइन थीटा को लिख देंगे हम two sine theta by two cos theta by two. तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले टू से टू कटेगा और एक साइन कैंसिल हो जाएगा, sine theta by two upon cos theta by two, ये हो जाएगा हमारे पास टेन थीटा बाई टू, तो ये आ जाएगा cot inverse tan theta by two. अब यहाँ पे हमारे पास अंदर वाली टर्म जो है वो टेन के फंक्शन में है, तो इसको हम लिख सकते हैं कॉट इनवर्स टेन को अगर हमें कॉट में कन्वर्ट करना है तो टेन थीटा बाई टू हो जाता है कॉट 90 यानी कि pi by two minus theta by two लिख सकते हैं। अब कॉट इनवर्स से कॉट जो है एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा क्योंकि एक दूसरे के इनवर्स हैं, तो ये y इज इक्वल टू ये हो जाएगा pi by two minus theta by two. अब थीटा की जगह हम क्या लिखेंगे, थीटा हमारे पास, हमारे पास x हमारे पास टेन थीटा था, तो theta will be equal to tan inverse x. तो ये ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा y will be equal to pi by two minus half tan inverse x। तो देखो किस तरीके से ये हमारे पास फ़ंक्शन जो है ये सिंपल हो गया और हम इसका इजीली डिफरेंशिएशन निकाल सकते हैं। तो dy by D x क्या हो जाएगा हमारे पास? पाई बाई टू जो कि एक कांस्टेंट टर्म है, इसका डिफरेंशिएशन ज़ीरो हो जाएगा और minus half tan inverse x का डिफरेंशिएशन हो जाएगा। माइनस हाफ़ यहाँ पे एज इट इज़ और टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा one upon one plus x square. तो ये हमारे पास आ गया इस फ़ंक्शन का पूरे y का डिफरेंशिएशन। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। Thanks for watching this video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।